नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ, अगर आपके पास poco c31 है या कोई और मॉडल है पोको का, तो यहाँ पे आप screenshot ka sound kaise टर्न ऑफ कर सकते हैं। इस टाइप से screenshot लेते हैं तो screenshot का जो साउंड आता है इसको बंद करने के लिए आप चले जाएंगे सेटिंग पे। सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ पे साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन देखने को मिलता है, आप इस पर क्लिक कर लेंगे और इसको स्क्रॉल करेंगे, एडिशनल सेटिंग है, आप इस पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पे आपको काफ़ी सारे साउंड्स के ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, तो आप चाहो तो इनमें भी बारी-बारी से टर्न ऑफ कर सकते हो। डायल पैड का साउंड, टच का साउंड, स्क्रीन लॉक साउंड वगैरह। बाकी यहाँ पे screenshot ka sound आप टर्न ऑफ कर देंगे और यहाँ पे हम बैक कर लेंगे। अब यहाँ पे हम screenshot लेंगे तो देख सकते हैं screenshot आ रहा है नॉर्मली। तो इस टाइप से सेटिंग कर लीजिएगा, कोई भी साउंड नहीं देखने को मिल रहा है। तो चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।